C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक-1, Jaisi Niyat Waisa Phal. सफ़ा नंबर 3। ये अब से बहुत दिनों पहले की बात है। एक पहाड़ी इलाके में छोटा सा गांव था। उस गांव में एक मालदार औरत रहती थी। लोग उसे Laleena कहते थे। ये मालदार मगर बड़ी खुदगर्ज और Lalchi औरत थी। उसका घर पक्का और शानदार बना हुआ था। बच्चों, इसमें एक तस्वीर दिखाई गई है और इसमें Laleena एक बूढ़े से बात कर रही है। उसके महल के सामने एक Gareeb बेवा का झोपड़ा था। उसका नाम Jozia था। उस बेचारी के एक ना दो, सात बच्चे थे। नौरोज़ के मौके पर भी Jozia के घर में बस अल्लाह का नाम था। उसने मटके से झाड़ कर आटा निकाला और रोटी पकाने बैठ गई। उधर Laleena के घर कैसी चहल पहल थी। तरह तरह के पकवान पक रहे थे। सब अजीज रिश्तेदार इधर उधर के मेहमान जमा थे। हंस बोल रहे थे, खूब ठट्टे लगा रहे थे, गा रहे थे और नाच रहे थे। सफ़ा नंबर 4। खुदा का करना उसी दिन शाम को बर्फ का तूफान आ गया और उस तूफानी मौसम में एक थका हारा और लाचार बूढ़ा जंगल से निकला और Laleena के महल की तरफ बढ़ा। उसने दरवाज़ा खटखटाया और बड़ी आजिज़ी से बोला, माई जी, एक थके हारे बूढ़े मुसाफिर को अपने घर में टिका लो, खुदा तुम्हारा भला करेगा। मगर Laleena बूढ़े को देखते ही आपे से बाहर हो गई। बच्चों, इसमें एक तस्वीर दिखाई गई है और इसमें Jozia यानी जो दूसरी औरत, बेवा औरत थी, उसको दिखाया गया है। वो खाना पका रही है। चारों तरफ बच्चे बैठे हैं और एक बूढ़ा बैठा हुआ है। बड़ी तुर्श रुई से चीख कर बोली, चल हट, दूर हो जा यहाँ से मुआ। आज ही के दिन मनहूस सूरत दिखाने को रह गई थी। उसने झटके से दरवाज़ा बंद किया और अंदर चली गई।
बेचारा बूढ़ा इस बर्ताव से रुहासा हो गया। उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई, सामने टूटी फूटी झोपड़ी उसको नजर आई। ये Gareeb Jozia की झोपड़ी थी। बूढ़ा उसी तरफ चल पड़ा। Jozia ने बूढ़े को हाथों हाथ लिया, इज्जत की जगह बैठाया और बड़ी लजाजत से बोली, बाबा, इस वक्त ढंग का खाना हम आपको ना खिला सकेंगे। जो कुछ रूखी सूखी है हाजिर है। आप बड़े शौक से आज की रात यहाँ आराम फरमाइए। बूढ़े ने Jozia को दुआएं दी और बच्चों के साथ चूल्हे के पास बैठ गया। थोड़ी ही देर में बच्चों से खूब घुल मिल गया और नकलें कर कर के उन्हें खूब हंसाया। सफ़ा नंबर पाँच। दूसरे दिन तड़के ही बूढ़ा रुखसत होने लगा। Jozia ने रात के बचे खुचे रोटी के टुकड़े बूढ़े के थैले में रख दिए। अब बूढ़े ने चलते वक्त कहा, आज की सुबह जो काम भी शुरू करोगी वो बस सूरज डूबते ही ख़त्म होगा। Jozia कुछ समझ ना पाई, पर बूढ़े से कुछ पूछने की उसकी हिम्मत भी नहीं हुई। इतने में सातों बच्चे मुंह हाथ धोकर दस्तरख्वान के चारों तरफ बैठ गए। Jozia परेशान हो गई। उसकी समझ में नहीं आता था कि बच्चों को क्यों कर बहलाए। रात के बचे कुचे टुकड़े बूढ़े के थैले में डाल चुकी थी। अचानक उसे एक बात याद आई। उसके बक्स में लिनन का एक अच्छे किस्म का थोड़ा सा Kapda रखा था। उसने सोचा, लाओ इसी को Laleena के हाथ बेच आऊं, कुछ पैसे मिल जाएंगे और उन पैसों से बच्चों के पेट का सहारा हो जाएगा। बक्स खोलकर उसने जी में कहा, लाओ ज़रा इसको नाप कर तो देखूं कितना होगा। पर अब वो नाप रही है, नाप रही है, बराबर नापे ही जा रही है। Kapda है कि ख़त्म ही नहीं होता। ऐसा लगता था कि जैसे सफ़ेद दूध का दरिया है जो उसके बक्स से उबल पड़ा है। बच्चों, इसमें तस्वीर दिखाई गई है, उसमें Laleena Kapda नाप रही है।
थोड़ी ही देर में उसकी झोपड़ी कपड़े से भर गई। दोपहर को Jozia ने अपने पड़ोसियों को मदद के लिए बुलाया। उस सफ़ेद लीनन से झोपड़ी ठसाठस भरी थी। आँगन भरा था। आँगन से बाहर सड़क पर सफ़ेद लीनन के ढेर के ढेर थे। सफ़ा नंबर छः। मज़े की बात यह है कि बक्स में से Jozia ने नापने के लिए जो Kapda उठाया था वो जू का तू था। आखिर शाम हुई। सूरज का सुर्ख गोला पहाड़ों के पीछे जा छुपा और Jozia का बक्स आप से आप बंद हो गया। Jozia ने ये सारा Kapda बेच डाला। बहुत बड़ी रकम हाथ आई। उसने नया मकान बनाया और बाल बच्चों समेत बड़े आराम से रहने लगी। Laleena को जब Jozia की ये कहानी मालूम हुई तो बहुत पछताई और अपने को कोसने लगी। उसे क्या खबर थी कि ये मुआ बुढ़ा खूसट Jadugar था। उसने दिल ही दिल में कहा, खैर जो हुआ सो हुआ, अब के वो बूढ़ा इधर आ निकला तो ज़रूर उसकी तलाफी करूँगी। आखिर खुदा खुदा करके नए साल का दिन फिर आया। हर तरफ खुशी ही खुशी, हर तरफ चहल पहल। अब के Laleena ने सुबह ही सुबह अपने बच्चों को गांव से बाहर भेज दिया और ताकीद कर दी कि बड़े मियाँ को देखते रहें। इत्तफाक की बात, आज रात को भी बर्फ का तूफान आया। Bachhe भागते हुए घर की तरफ दौड़े और बताया कि बड़े मियाँ गांव की तरफ आ रहे हैं। ये खुशखबरी सुनते ही Laleena दौड़ती हुई सड़क पर आ गई और जो ही बड़े मियाँ नजर आए, बढ़कर सलाम किया और बड़ी आजिज़ी से बोली, क्या आज आप मेरे Gareeb खाने पर आराम फरमाकर मुझ पर एहसान करेंगे? बूढ़े को पिछले साल की बात याद थी। उसने कहा, भला पिछले साल तुमने इतना रूखापन क्यों दिखाया था? Laleena झट बोली, बाबा पिछले साल मैं नहीं, मेरी बहन होगी। उस ज़माने में घर का सारा इंतज़ाम उसी के सुपुर्द था। हम दोनों की शक्ल व सूरत एक दूसरे से मिलती जुलती है, मगर हमारी आदतें बिल्कुल एक दूसरे से नहीं मिलती। और जिस कदर वो रूखे मिजाज की है, उतना ही मेरा दिल खुलूस और इंसानियत के जज्बे से भरपूर है।
बूढ़े ने कहा, लोगों का दिल जैसा होता है, Jaisi Niyat होती है, उसी के मुताबिक उनको फल मिलता है। वो Laleena के यहाँ रात गुजारने पर राजी हो गया। अब क्या था, बूढ़े की खूब आओ भगत की गई, पर उसमें खुलूस से ज्यादा बनावट झलकती थी। दूसरे दिन सुबह तड़के यहाँ से रुखसत होते वक्त बूढ़े ने कहा, आज की सुबह जो पहला काम तुम शुरू करोगी वो शाम तक कर पाओगी। Laleena जानती थी कि चलते वक्त बूढ़ा यही बात कहेगा और उसने पहले ही तैयारी कर रखी थी और अपने बक्स में ऊन का एक कीमती Kapda रख छोड़ा था। सफ़ा नंबर सात। वो बड़ी तेज़ी से Kapda निकालने बक्स की तरफ जा रही थी। रास्ते में पानी से भरी बाल्टी रखी थी। जल्दी में बाल्टी में ठोकर लग गई, सारा पानी गिर गया। उधर बच्चों को प्यास लगी, घर में पानी था नहीं। उसने सोचा, लाओ पहले पानी भर लाऊं। पानी भर कर लौटी तो सीढ़ियों पर पांव फिसला, फिर बाल्टी उलट गई। Laleena उल्टे पैरों लौटी और कुएं से दूसरी बाल्टी भर कर लाई। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है। इसमें Laleena सीढ़ियों के पास खड़ी है और पानी सारा उलट गया है। मगर सीढ़ियों पर पहुंचकर फिर वही बात हुई। वो फिर गई, फिर यही सूरत पेश आई, झल्ला गई और झल्लाहट में न जाने कितनी बाल्टियां भर लाई। बहुत संभल कर, बहुत एहतियात से गिन गिन कर कदम रखती, मगर हर बार न जाने कोई ना कोई बात हो जाती और सारा पानी उलट जाता। थक कर और आजिज आकर Laleena ने बच्चों को मदद के लिए बुलाया। फिर उनके साथ भी यही हुआ। पड़ोसी मदद के लिए आए, वो भी नाकाम रहे। सारा दिन इसी तरह से बीत गया। सफ़ा नंबर आठ। शाम होने को आई तो Jozia भी मदद को पहुंची। वो भरी बाल्टी लेकर सही सलामत गुजर गई। पानी का एक कतरा भी जमीन पर नहीं गिरा। पर वो बाल्टी कमरे के कोने में रखने भी ना पाई थी कि सूरज ने अपना लाल चेहरा पहाड़ों के पीछे छुपा लिया। अब Laleena बेचारी को इतना वक्त ही नहीं मिला कि अपने कपड़े की नाप तोल करती। Budha Musafir ने सच ही कहा था, Jaisi Niyat Waisa Phal. सवालात।
एक, बूढ़े से Laleena ने क्या कहा? दो, Jozia ने Budha Musafir के साथ क्या सलूक किया? तीन, Budha Musafir की Dua से Jozia को क्या फ़ायदा हुआ? चार, Laleena ने दूसरी मर्तबा बूढ़े के साथ कैसा बर्ताव किया? पाँच, Laleena को बूढ़े की Dua से फ़ायदा क्यों नहीं हुआ? छः, नीयत की खराबी की वजह से Laleena को किन परेशानियों का सामना करना पड़ा? सात, बूढ़े के इस कौल Jaisi Niyat Waisa Phal से आप क्या समझे, वजाहत करें।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.